Hello friends and welcome back to my channel. आज मैं एक बहुत ही आसान सा रेमेडी लेके आई हूँ फ्रेंड्स, आपकी सफ़ेद बालों को काला करने का एक तरीका लेके आई हूँ फ्रेंड्स। यहाँ आपको ये जो रेमेडी है इसके लिए रात भर आपको कुछ भिगोना नहीं है, ना ही आपको इसके लिए लोहे की कढ़ाई चाहिए। बस आपको इंग्रेडिएंट चाहिए, घोलना है, बनाना है और लगा डालना है। इससे आपके सारे सफ़ेद बाल हो जाएंगे काले। बिलीव मी, ये मैजिक की तरह काम करता है ये वाला जो इंग्रेडिएंट्स मैं आज यूज़ करने वाली हूँ। तो पूरा वीडियो ज़रूर देखिएगा। पसंद आए ये वीडियो तो एक लाइक कर दीजिएगा और हो सके तो सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल को और दूसरों को भी शेयर करिएगा। तो चलिए let's start. तो चलिए फ्रेंड्स, रेमेडी बनाने के लिए एक बोल ले लेंगे और इसमें मैं ले लूँगी एक चम्मच भर के कॉफ़ी पाउडर। कोई भी कॉफ़ी पाउडर आप ले सकते हैं फ्रेंड्स। तो एक बड़ा चम्मच भर के आपको कॉफ़ी पाउडर ले लेना है। इसके बाद मैं डालूंगी एक चम्मच आंवला पाउडर। आंवला पाउडर आपकी जड़ों को स्ट्रॉन्ग करता है, आपके बालों को बहुत ही मजबूत रखता है। तो आंवला पाउडर के बाद मैं यहाँ लूँगी फ्रेंड्स एक चम्मच कत्था पाउडर, जो आपके बालों को नेचुरल कलर देने के लिए नंबर वन इंग्रेडिएंट है। तो कत्था पाउडर ले लेंगे और आधा चम्मच मैं नीम का पाउडर लूँगी। अगर आपको डैंड्रफ की प्रॉब्लम है या कोई स्कैल्प रिलेटेड प्रॉब्लम है तो नीम का पाउडर भी मस्ट है। इन सारी चीज़ों को आपको अच्छी तरह से मिक्स करना है। कॉफ़ी भी आपके बालों को अच्छा ब्राउन कलर देता है, बर्गंडी कलर देता है। तो इस तरह से आपको इन पाउडर को मिक्स कर लेना है। फ्रेंड्स, आगे मैं इसमें एक और पाउडर डालूंगी तो उसके लिए आपको ये वीडियो पूरा देखना पड़ेगा। तो इसमें अब मैं इसमें डालूंगी फ्रेंड्स चाय का पानी। दो चम्मच पत्ती में मैंने आधा ग्लास पानी डाल के इसको उबाल लिया है और इस तरह से चाय का पानी बना लिया है। चाय का पानी तो आप जानते ही हैं कि किसी में भी डालते हैं, मेहंदी में डालते हैं तो बालों को अच्छा कलर देने के लिए ये माना जाता है। तो यहाँ तीन से चार चम्मच ही हमें चाहिए। ये देखिए थिक सा पेस्ट बन के रेडी है। अब इसको कंसिस्टेंसी देने के लिए मैं यहाँ डालूंगी एलोवेरा जेल। आप प्लांट वाला एलोवेरा जेल भी ले सकते हैं फ्रेंड्स। मैं इसको, ये हेयर पैक को जेल फॉर्म में बनाना चाहती हूँ, इसलिए मैं यहाँ डाल रही हूँ एलोवेरा जेल, जो आपके बालों को नरिश भी करता है, आपके बालों को सॉफ्ट भी बनाता है। ना कि दूसरे हेयर पैक्स कैसे ड्राई कर देते हैं आपके बालों को, ये हेयर पैक नहीं करेगा, ये इंस्टेंट रिजल्ट भी देगा और आपके बालों को नरिश भी करेगा। तो आप देख सकते हैं फ्रेंड्स कितना अच्छा स्मूथ पेस्ट बन चुका है इसका। तो ये हमारा हेयर पैक ऑलमोस्ट कंप्लीट है। बस इसमें एक और लास्ट इंग्रेडिएंट डालना बाकी है, वो है भृंगराज पाउडर। जी हाँ फ्रेंड्स, आपने अगर पहले कभी यूज़ नहीं किया भृंगराज पाउडर आपके बालों को काला करने के लिए, तो ये बेस्ट इंग्रेडिएंट है फ्रेंड्स। ये सारे आपको आयुर्वेदिक शॉप में पाउडर मिल जाएंगे। भृंगराज पाउडर आप ले लीजिए एक चम्मच और इस तरह से मिक्स कर लीजिए और ये हमारा फाइनल hair pack बनके रेडी है। बस आपको पाउडर तैयार रखने हैं आपके घर पर, सबको मिक्स कर डालना है और इसको लगा डालना है। ये हमारा पेस्ट रेडी है। फ्रेंड्स, अगर आपको ये थिक लग रहा हो तो आप इसमें एलोवेरा जेल और ऐड कर सकते हैं। तो चलिए अब मैं आपको बता देती हूँ इसको लगाना कैसे है। इसे लगाने के लिए फ्रेंड्स सबसे पहले आपको बालों को अच्छी तरह से कंघी कर लेनी है, बिल्कुल भी टैंगल नहीं होना चाहिए आपके बालों में और आपको धुले हुए बालों पर ही इसको लगाना है। आप फिंगर की हेल्प से या ब्रश की हेल्प से आपके जड़ों से लेकर आपके बालों तक आप लगाइए, जहाँ पे भी आपको सफ़ेद बालों की प्रॉब्लम है या आप ज़्यादा बना के पूरे बालों पे भी इसको लगा सकते हैं। ये आपकी जड़ों को भी मजबूत करेगा क्योंकि आंवला पाउडर है, कॉफ़ी पाउडर है और इसके साथ अगर हमने भृंगराज मिला दिया है फ्रेंड्स तो ये आपको 100 परसेंट बेस्ट रिजल्ट देने वाला है। एलोवेरा जेल है जो आपके बालों को नरिश करेगा और ये ना कि दूसरे हेयर पैक की तरह आपके बालों को ड्राई नहीं करेगा क्योंकि इसमें एलोवेरा जेल डाला है फ्रेंड्स। ये आपके बालों को सॉफ्ट एंड शाइनी भी बनाएगा। तो इससे इस तरह से लगे रहने दे एक से डेढ़ घंटे के लिए और बाद में आप हेयर को वॉश कर लें। वॉश करने के बाद आप देखेंगे आपके बालों में शाइन आ गई है, आपके जो सफ़ेद बाल है वो धीरे धीरे काले हो जाएंगे। आप इसे एटलीस्ट हफ्ते में एक ही बार यूज़ कीजिए, चार हफ्ते तक लगातार कीजिए तो आप देखेंगे कि आपके सफ़ेद बाल कन्वर्ट हो रहे हैं ब्लैक में, यानी कि रिवर्स हो रहे हैं। तो इस तरह से आप करिए, बाद में आप दस दिन में एक बार लगा सकते हैं। ज़रूर ये ट्राई कीजिए। ये वाला सारे आप पाउडर्स ला के रखिए, सिर्फ आपको घोलना है, लगाना है, ना ही रात को भिगोना है। इंस्टेंट hair gel रेडी है फ्रेंड्स, जो आपको इंस्टेंट रिजल्ट भी देगा। तो कैसे लगा आपको ये वाला रेमेडी ज़रूर मुझे कमेंट करके बताइएगा। लाइक भी कीजिए, शेयर भी कीजिए, सब्सक्राइब भी कीजिए मेरे चैनल को। Till then take care, bye bye.